Hello dear students, आज के वीडियो में हम differentiation का next topic प्राचलिक समीकरणों का अवकलन यानि की differentiation of parametric equations पढ़ने वाले हैं तो बहुत आसान ये topic है और आगे के आपको जो भी topics हैं पुराने topics के comparison में ज्यादा आसान लगेंगे बशर्ते की आपको formula याद हो गए हैं और chain rule, product rule, division rule आपको मालूम हैं तो आगे हमें ज्यादा आसान questions मिलने वाले हैं तो छोटा सा topic है बलकि हम दो topics आज के वीडियो में cover करने वाले हैं पहला है हमारा differentiation of parametric equations यहां से two marks के question अक्सर बनता है कभी-कभी six marks का भी बन जाता है तो देखिए कैसे इन questions को हम solve करते हैं तो parametric equations यानि कि प्राचलिक समीकरण होती क्या हैं पहले आपको इस बात को समझना जरूरी है आपने अभी तक के जितने भी questions किये उसमें आपको y और x के बीच में एक direct relation मिलता था जैसे की y equal to fx के तरह से हम इसको represent करते थे माल लीजे आपको मिलता है y square equal to 4ax तो एक example मैंने ले लिया इस तरह के आपको direct y और x के बीच में equation मिलती थी या फिर y जो उटा था वो x का सीधे-सीधे फलन sin x plus cos x जो भी है x के पदों में होता था अब parametric equations का मतलब यह होता है कि y और x directly एक जिसरे से related नहीं दिये हुए है लेकिन दोनों किसी तीसरे variable किसी तीसरे चर के फलन है कहनेगा मतलब तो ऐसे questions में अब क्या होगा आपको x और y के बीच में direct कोई relation नहीं मिलेगा बलकि दोनों किसी तीसरे variable किसी तीसरे चर के फलन होगे जैसे अगर x को मैं ut, t का फलन क्या दू f, t भी आप इसे लिख सकते हैं और y भी t का फलन है आप gt लिख लिख लिजए या मैंने vt लिख लिख लिए है तो x और y दोनों t के फलन है example के लिए x की value है at square और y की value है 2at क्योंकि दोनों t पे depend कर रहे हैं तो इसका मतलब इन दोनों के बीच में भी कोई relation होगा आप यहां से t की value निकालके y upon 2a यहां रखके दिखिए तो आपको y square equal to 4ax मिल जाएगा तो आगे के equations में आपको x और y की दो equations दिखेंगी जो किसी तीसरे variable t के terms में होगी तो ऐसे case में आप dy by dx कैसे निकालेंगे इसके लिए एक formula होता है जो आपको learn करना है इसे याद करना बहुत असान है dy by dx equal to होता है dy by dt upon dx by dt simple इस formula को आप यहां पर use करेंगे आपको पहले निकाल लेना होगा dy by dt और dx by dt जो कि simple differentiation से आजाएगा जैसे आपने अभी तक differentiation करना सीखा है और यहां पर को आपको value रखनी होगी तो example के लिए मैं यही वाला question लेके देखती हूँ जो मैंने उपर आपको फलन दिखाया प्राचलिक समीकरण के रूप में किस तरह से दिया होगा तो आपको दिया होगा x equal to a t square और y equals to 2 a t और आपको find करना होगा dy by dx कितना होगा तो जैसे मैंने कहा dy by dx करे फॉर्मूला यह है यानि आपको dx by dt और dy by dt दोनों की जरूरत है तो इन्हें हम calculate कर लेंगे x equal to a t square हमें given है since x equal to a t square तो अगर आप dx by dt निकालेंगे तो इसे आप लिखेंगे d by dt a t square तो a तो constant है into में जब भी होता है बाहर आ जाता है t square तो t square का t के respect में तो इस simple differentiation जैसे आप x square का differentiation करते थे x के respect में 2x होता था बिल्कुल वैसे ही t square का differentiation t के respect में हो जाएगा 2t simple x की power n वाले formula से x की power n का differentiation n x की power n minus 1 होता था अभी x की जगापर t आ गया है तो 2t की power 2 minus 1 यानि 2t तो यह हमें मिल गया 2a t dx by dt equals to अब हमें चाहिए dy by dt तो y equals to given है क्या 2a t तो dy by dt हम निकालेंगे तो dy by dt equals to आ जाएगा dy dt 2a t तो यहाँ पर भी आप देख रहें 2a तो constant है जो constant होता है वो बहार आ जाता है 3 बजिया जैसे x का differentiation 1 होता था वैसे t का differentiation t के respect में हो जाएगा 1 तो आपको मिल गया है dy by dt equals to 2a अब आप इस formula को use कर देंगे तो आप लिखेंगे since हमारे पास formula है dy by dx equal to dy by dt upon dx by dt तो dy by dt की जगा आप रख देंगे 2a upon dx by dt की जगा आप रख देंगे 2a t धियान दीजेगा formula में उपर आता है dy by dt ये आएगा नीचे आता है dx by dt कई बार बच्चे गलती कर देते हैं dx by dt वाले को पहले उपर लिख देते हैं अंशिया numerator में और हर में denominator में dy by dt को लिख देते हैं तो formula में ध्यान दीजे dy by dt उपर है तो इदेखे 2a से 2a कैंसल हो गया और dy by dx equal to आपका अंसर आगया 1 upon t तो ये बहुत ही आसान question है इस तरह का question आपका एक question जरूर एक्जाम में बन सकता है तो इस तरह के कुछ problems और देखेंगे तो next question है आपका screen पर x equal to t plus 1 upon t y equals to t minus 1 upon t और आपको dy by dx फाइन करना है तो जैसे मैंने कहा आपको आपको यहाँ पर को dy by dx फाइन करने के लिए जो formula यूज करना है dy by dx का formula होता है जब भी equation आपको प्राचिलिक समिकरन दी हो यानि x और y t के या theta के किसी भी तीसरे variable के terms में दी हो तो dy by dt upon dy उपर है तो उपर dy by dt नीचे dx है तो नीचे आजाएगा dx by dt d plus 1 upon t तो dx by dt हम निकालेंगे तो dx by dt equals to d by dt t plus 1 upon t हो जाएगा तो आपको मालूम है जब भी हम plus या minus में differentiation करते हैं तो दोनों terms का अलग-अलग differentiation कर देते हैं सबसे पहले t का differentiation आप चाहें तो इसको open करके लिख लीजिए direct भी आप लिख सकते हैं अगर आपको समझा गया पहले t का plus इसका तो ये है d by dt 1 upon t है इसको अगर मैं t को उपर लिखूंगी तो इसकी power negative हो जाएगी यहाँ 1 power थी उपर जाके minus 1 हो जाएगी तो t का differentiation t के respect में हो जाएगा 1 plus यहाँ पर t की power minus 1 का t के respect में कर रहे हैं तो simple जैसे x की power n का करते है nx की power n minus 1 तो n यानि minus 1 x की जगह पर अभी t है minus 1 minus 1 तब यह हमारा बन जाएगा 1 plus minus minus हो जाएगा 1 in 2 में है तो आप छोड़ सकते है t की power minus 2 यानि कि यह आपका आजाएगा 1 minus t की power minus 2 को आप लिख सकते है 1 upon t square जब भी negative power को अंशिया हर में आप उपर नीचे करेंगे तो positive हो जाएगी इसी तरह से आप y को देखेंगे हमारे पास y है t minus 1 upon t तो आप differentiation हम करेंगे dy by dt equals 2 हो जाएगा dy by dt t minus 1 upon t तो अलग-अलब differentiation दोनों का हो जाएगा dy by dt of t minus dy by dt of 1 upon t तो t का t के respect में हो जाता है 1 minus बिल्कुल इसी तरह से जैसे मैंने यहाँ पर किया 1 upon t का हो जाएगा 1 upon t square minus 1 upon t square आप देख रहे हैं minus 1 upon t square आ रहा था तो यह minus 1 upon t square यानि कि 1 minus minus हो जाएगा plus 1 upon t square तो अब आपको निकाल देना है dy by dx तो यह हमारा आया dy by dt तो अब हम निकालेंगे dy by dx जिसका formula था यह यानि हमें केवल यहाँ पर value रखनी है dy by dt और dx by dt की तो therefore dy by dx equal to dy by dt upon dx by dt तो dy by dt की जगा आप value रखेंगे 1 plus 1 upon t square upon dx by dt की जगा आप value रखेंगे 1 minus 1 upon t square तो t square जब lc m लेंगे उपर तो t square lc m लेने से यह से multiply होगा t square plus 1 upon नीचे t square lc m लेंगे तो यह से multiply होगा t square minus 1 तो यह दोनों upon वाले जो हैं cancel हो जाते हैं और cancel होने के बाद जो आपका answer आएगा वो आएगा dy by dx इक्वल टू उपर बजिया t square plus 1 upon नीचे बजिया t square minus 1 तो इस तरह का question 6 marks में भी आपका पूछा जा सकता है तो next question है x equal to a cos cube theta y equal to a sin cube theta यह question पूछा गया exam में 2016 और 2014 में और इस बार के लिए भी मुझे equation important लग रहा है तो इसे देखते हैं कैसे हम solve करेंगे अभी x और y दोनों theta के terms में दिये हुए t या theta कोई भी दूसरा variable हो सकता है अभी theta के terms में दिये हुए तो dy by dx हमें find करना है formula same apply होगा dy by dx equal to हम पढ़ते थे dy by dt अभी theta है तो यह आजाएगा dy by d theta upon dx by d theta तो अभ हमें इन दोनों की value निकाल कर यहाँ put करनी है तो हमारे पास x की value है x equal to a cos cube theta हमें निकालना dx by d theta तो dx by d theta इसका मतलब है d by d theta of a cos cube theta तो मैंने बताया कि जब भी कोई constant into या upon में होता है तो यह बाहर निकल आता है a बाहर आ जाएगा यह हो जाएगा d by d theta of cos cube theta या फिर इसे मैं लिख सकती हूँ a d by d theta of cos theta whole cube अब इस cos theta whole cube का differentiation कैसे होगा यह हमने सीखा था chain rule है अगर आप इसको ध्यान से देखे हैं तो यह whole cube type का बन रहा है यानि कि यह similar है x cube के अगर यहाँ पर cos theta ना होकर theta होता x cube अगर x के respect में differentiation होता तो यहाँ x cube होना चाहे था theta के respect में हो रहा है तो अगर यह theta cube होता तो आप directly theta cube का differentiation लिख देते 3 theta square लेकिन theta की जगा पर क्या है cos theta तो जैसे आप वहाँ पर करते थे इसको आप समझ लेंगे t तो अब आप करेंगे यह बन गया t cube t cube का differentiation होता है 3 t square t का अर्थ था cos theta 3 cos theta का square इन्टू जिसे भी आपने t माना है उसका दुबारा से differentiation करना है यानि कि d by d theta of cos theta तो अब यह आपका बनेगा a into 3 cos square theta into cos theta का differentiation हो गया minus sine theta तो थोड़ा सा इसको हम सही रंग से लिख लेते है constants बाहर लिख लेते है minus sine बाहर निकाल लेते है minus 3a cos square theta into sine theta यह आपका बन गया है dx by d theta अब आपको बिल्कुल इसी तरह से क्या निकालना है dy by d theta तो dy by d theta का मतलब आपका हो जाएगा y क्या था a sine cube theta था तो d by d theta of a sine cube theta तो जैसा मैंने आपको बताया constant बाहर आजाएगा a और यह आपका बज़ जाएगा d by d theta sine cube theta को हम लिख सकते है sine theta whole cube जब भी sine और theta के बीच में cube लिखा हो तो इसका मतलब होता है कि यह पूरे का cube है whole cube इसे लिखा जा सकता है अब इसका differentiation बिलकुल उसी तरह से chain rule से होगा इसे आप समझ लेंगे t t cube जैसा बन जाएगा t cube का होता है 3t square यानि t की जगे पर क्या था sine theta तो 3 sine theta का square into में हमेशा जिसे आपने t समझा है उसे दुबारा करेंगे theta के respect में हो रहा है d by d theta of sine theta तो यह आपका बन जाएगा 3a यह हो जाएगा sine square theta और into sine theta का theta के respect में differentiation होता है cos theta तो यह हमारी value आई d by by d theta की अब आपको निकालना क्या है आपको निकालना है d by by d x तो d by by d x का formula हमने शुरू में लिखा है तो यहाँ पर हम value पुट कर देंगे d by by d x equal to d by by d theta यानि कि यह 3a sine square theta into cos theta upon dx by d theta यानि कि यह minus 3a cos square theta into sine theta तो आप यहाँ पर देख रहे है 3a से 3a कैंसल हो जाएगा यह sine theta है यह sine theta का square है यानि 2 sine theta है तो 1 कैंसल हो जाएगा इसी तरह से cos theta है यहाँ square है तो 1 cos theta कैंसल हो जाएगा तो यहाँ आपका बज़िया sine theta upon यहाँ आपका बज़िया minus cos theta तो d by by dx equal to आपका answer आगया minus sine theta upon cos theta होता है 10 theta तो आपका answer आगया minus 10 theta तो इस six marks के लिए important question है तो screen पर दो questions आपको practice problems दिख रही है आपको इन्हे solve करना है और इसके answer बताने comment box में तो next topic भी हम आज के वीडियो में पढ़ रहे हैं जो है एक फलन के सापिक्ष दूसरे फलन का अवकलन ये topic parametric equation से ही मिलता जुलता है चोटा सा topic है असान सा और इससे भी 2 marks का question आपके exam में पूछा जा सकता है तो अब हम देखेंगे कैसे हम एक फलन के सापिक्ष दूसरे फलन का अवकलन करते हैं differentiating one function with respect to another function देखें अभी तक आप जो question करते थे उसमें dy by dx होता था कहने का मतलब y को ही फलन होता था x का और उसे x के respect में differentiate करना होता था y होता था फलन यानि की function और x होता था आपका चर यानि की variable तो आप एक function को दूसरे चर के respect में variable के respect में differentiate करते थे अब क्या हो अगर y भी एक फलन हो और नीचे x की जगह पर भी आपको कोई फलन दिया गया हो कहने का मतलब आपको पहला फलन दिया है u equal to fx और दूसरा फलन दिया है gv equals to gx और आपको find करना है du upon dv यहाँ पर u भी आप देख रहे हैं x का एक फलन है और v भी x का एक फलन है तो आपको du by dv find करना है तो आप कैसे करेंगे ऐसा कहने का अर्थ है माल लीजिए आपको कहीं पर कह दिया कि sin x का अवकलन cos x के सापेक्ष कीजिए sin x का अवकलन cos x के सापेक्ष कीजिए तो इस तरह का question अगर आपसे पूछा गया है तो आप कैसे करेंगे ठीक है इस तरह का question आपको एक्जाम में पूछा जाएगा तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि sin x का अवकलन न होता है cos x लेकिन अपको अभी sin x का अवकलन x के सापेक्ष नहीं पर इख़ की cos x के सापेक्ष करना है तो ऐसे cases में जो do by dv का formula होता है वो प्राचलिक समीकरंट से मिलता-इजिलता formula होता है उपए du है तो du by dx upon नीचे dv है तो dv by dx ये इसका formula होता है आपको करना क्या है u और v दोनों को x के साप एक्ष अवकलन कर देना है और फिर इस formula में value रख देनी है तो इन questions में जो खास बात होगी वो ये होगी कि आपको किसे u मानना है और किसे v मानना है तो ध्यान दीजेगा you आप उसे मानेंगे जिसका अवकलन करना है you आप किसे मानेंगे जिसका अवकलन करना है यानि कि जिससे differentiate करना है जिसका अवकलन करना है और v, v आप किसे कहेंगे जिसके सापेक्ष आपको अवकलन करना है V यानि कि जिसके सापेक्ष, जिसके respect में आपको differentiation करना है, उसे हम मानेंगे V, जिसके सापेक्ष अवकलन करना है, तो अगर आप ये बात को समझ जाते हैं, तो अब आगे आपके लिए बहुत ही असान है, इस topic को समझना, आप देख रहे हैं, question में क्या दिया हुआ है, sin x का अ V, किसके सापेक्ष करना है, cos x के सापेक्ष, तो V equal to cos x हो जाएगा, इसी को English में लिखा रहेगा, differentiate sin x with respect to cos x, तो differentiate sin x, यानि sin x का differentiation होना है, तो u equal to sin x, with respect to cos x लिखा है, यानि cos x आपका बन जाएगा V, तो आप निकाल देंगे du by dx, du by dx आपका, d by dx of sin x, यानि कि क्या आजाए sin x का x के respect में होता है, cos x, और यहाँ से आप निकालेंगे d by dx, d by dx कहने का आर्थ है, d by dx of cos x, तो cos x का differentiation x के respect में क्या होता है, minus sin x, ठीक है, du by dx हमारा आगया cos x, और d by dx हमारा आगया, minus sin x, तो बस अब हमें इस formula में रख देना है, formula हमारा था, since du by db equals to, du by dx upon d by dx, तो du by dx का आर्थ है, cos x, और d by dx का आर्थ है, minus sin x, तो minus आप उपर लिखते है, cos x upon sin x क्या बन जाएगा, cot x, तो यह आपका आगया, du by dv equals to minus cot x, यह आपका answer है, तो simple सा question है, 2 marks का संभावना है, पूछे जाने की, हो सकता है, 6 marks में भी आज़, तो एक और similar question यहाँ पर हम लोग देखेंगे, x की power 7 का differentiation कीजिए, x की power 3 के सापेश, differentiate x की power 7 with respect to x cube, तो जैसा मैंने कहा, जिसका differentiation होना है, उसे मान लेना है आपको u, u equal to x की power 7, और जिसके respect में, जिसके सापेश अब कलन होना है, उसे मान लेना है v, v equal to x cube, फिर आपको निकालना है du by dx, तो du by dx, यानि की d by dx of x की power 7, x की power 7, simple formula लग जाएगा, nx की power n-1, तो 7x की power 6 हो गया, इसी तरह से dv by dx, equal to d by dx of x cube, तो x cube का differentiation simple हो जाएगा, 3x square, तो अब आप formula में value रखेंगे, आपको निकालना तो क्या है, du by dv, u का v के सापेश, यानि की du by dv आपको निकालना है, तो du by dv आपका होता है formula, du by dx upon dv by dx, तो du by dx में आप value रखेंगे 7x की power 6, upon dv by dx में आप value रखेंगे 3x square, तो आप देख रहे हैं, यह हो गया 7 upon 3, x same base है, upon में हैं तो घाते घट जाती है, x की power 6 minus 2 यानि की 4, तो यह आपका आगया d, आप चाहें तो u की जगे sin x लिख जीजे, d sin, sorry, क्या था, x की power 7, dx की power 7 upon d, x की power 3, इसका मितलब हो गया, x की power 7 का differentiation x cube के respect में, equal to आपका answer आगया, 7 upon 3, x to the power 4, तो यह आपका answer है, इस तरह से आपको एक फलन का आफगलन, दूसरे फलन के सापेक्ष करना होता है, तो यह एक और practice problem आप लोगों को दे रहे हूं, इस topic से related, जिसमें आपको एक फलन के सापेक्ष, दूसरे फलन का उगलन करना है, तो इन तीनों practice problems को आप solve कीजिए, answer मुझे लिखिए, कोई doubts या confusion होतो, comment box में आप मुझसे पूछ सकते हैं, तो मिलेंगे next video में, thanks for watching the video.